शामी ने बहुत दिन पहले लॉंच कर दिया था Redmi Note 9 Pro Max और उसका प्राइज भी अभी थोरा सा GST के कारण इंक्रीज हो गया है और Poco X2 भी Poco के तरब से आ गया था अभी लॉकडाउन के कारण आपको Redmi Note 9 Pro Max का सेल नहीं देखने को मिल रहा है अभी लॉकडाउन के बाद आपको देखने को मिलेगा Redmi Note 9 Pro Max का फास सेल मैं भी खरिद लूँगा और अभी मेरे पास Poco X2 है आपका सबसे ज़्यादा जो डाउट है आप मुझे पूछ रहा हूं इन दोनों फोन में यानि Redmi Note 9 Pro Max और Poco X2 में कौन सा बेटर है तो मेरे पास तो है Poco X2 और समाच आता हूँ मेरे पास Redmi Note 9 Pro Max नहीं है पर खरिद लूँगा पर उसका स्पेक्स मेरे पास है तो दोनों का एक साइड वाई साइड कंपारिजन ये वीडियो में कर दूँगा दोनों ही फोन बहुत ही अच्छा है रेटमी Note 9 Pro Max का स्पेक्स अगर आप देखोगे तो इस प्राइसेंड में काफी अच्छा है पर हाँ प्राइस अभी थोड़ा सा इंक्रीज हुआ है ये मैं नहीं सपोर्ट करता हूँ और Poco X2 का प्राइस भी इंक्रीज हुआ है अभी दोनों फोन का अगर प्राइस को देखा जाए रेटमी Note 9 Pro Max जिसका 6GB और 64GB वाला वैरियंट है उसका प्राइस आपको अभी GST के कारण एक्स्टर लगता है 16,499 रुपिल्स और Poco X2 का जो 6GB, 64GB वाला वैरियंट इसका प्राइस 16,999 यानी 17,000 के आसपास आपको मिलता है यानी 500 का एक्स्टर आपको मिलता है यानी देना होता है Poco X2 के लिए अब चलिए रेटमी Note 9 Pro Max में आपको क्या बहतर मिलता है Poco X2 से प्राइस आपको 500 रुपिस कम देना हो रहा है रेटमी Note 9 Pro Max अगर आप खड़ीद रहे हो तो दूसरा अब इसमें Poco X2 में आपको Hybrid स्लोट मिलता है यानी आप एक SIM और एक MicroSD कार्ट का उप्योग कर सकते हो या तो दो SIM का पर रेटमी Note 9 Pro Max में आप तीन कार्ट स्लोट आपको देखने को मिलता है यानी आप दो SIM और एक MicroSD कार्ट का उप्योग कर सकते हो आज के ठीट में यह होना बहुत ही जरूरी है अब इसमें मैं बैक्टरी को थोड़ा सा कहूंगा देखे मैं Poco X2 यूज कर रहा हूँ इसका बैक्टरी परफोर्मेंस अच्छा है पर बैक्टरी ड्रीनिंग इसू भी है अगर आप PUBG खेल रहे हो बहुत देर तक या तो आप जो वीडियो कैमरा यानी कैमरा में वीडियो सूट कर रहे हो तो यहाँ पे थोड़ा सा आपको दिक्कत आएगा बैक्टरी को लेकर अब इसमें Poco X2 में 4500 एमिज बैक्टरी मिलता है वही Redmi Note 9 Pro Max ये Note Series के अंदर आता है इसलिए इसमें आपको थोड़ा सा ज़ादा बैक्टरी मिलता है 5020 एमिज का तो ये तो तैय हैं आपको Redmi Note 9 Pro Max में थोड़ा सा ज़ादा बैक्टरी मिलता है और इसके कारण आपका जो बैक्टरी का पर्फॉर्मेंस अगर आप हे भी उजर हो गेमर हो तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगा तो यहाँ पे Redmi Note 9 Pro Max थोड़ा सा आगे है अब फास्ट चार्जिंग का बात कर लेते हैं देखें Poco X2 में जो प्रॉसेसर मिलता है वो तो ज़ादा फास्ट चार्जर को सपोर्ट करता है यानि फास्ट चार्जिंग को पर आपको बॉक्स में मिलता है 27 वाट का एक फास्ट चार्जर पर Redmi Note 9 Pro Max पे आपको 33 वाट का एक फास्ट चार्जर मिलता है काफी बरिया और Poco X2 से ज़ादा मिलता है और इसी लिए और Xiaomi ये भी क्लेम करता है 0 to 50% ये आपको सिर्फ 30 मिनिट्स पे चार्ज करके देगा तो यहाँ पे फास्ट चार्जिंग के मामले में भी अब यहाँ पे Redmi Note 9 Pro Max आगे है और बैक्टरी के मामले में यानि बैक्टरी पर्फॉर्मेंस के मामले में भी Redmi Note 9 Pro Max आगे है अब देखे कैमरा, सिल्फी कैमरा में आपको Redmi Note 9 Pro Max ज्यादा अच्छ लगेगा अब यह जो 2 मेगा पिक्सल का कैमरा है, यह कुछ खास नहीं है, काम नहीं करता है वैसे अगर आप उसको जो बंद करके भी पिक्चर लेते हो, तो यहाँ पे पोर्टेट मोट पे आप पिक्चर ले सकते हो पर 32 मेगा पिक्सल आपको Redmi Note 9 Pro Max पे मिलता है तो आगे हैं Redmi Note 9 Pro Max, क्योंकि इसमें 32 मेगा पिक्सल कैमरा मिल जाता है चलिए Design and Build Quality, Poco X2 आपको ज़दा अच्छ लगेगा, क्योंकि इसका Design और Build Quality अच्छा है Glass मिलता है, वही Redmi Note 9 Pro Max भी अपनी जगा ठीक है इसका भी Design and Build Quality काफी अच्छा है, Glass मिलता है आपको वहाँ पे इसका Oval Type आपको थोरा सा मिलता है, Poco X2 में और उसमें आपको Square Type मिलता है यह तो आपकी उपर निर्भर करता है, आप कौन सा लेना चाते हो अभी Poco X2 में कुछ Extra आपको मिलता है देखे, आपको यहाँ पे 6.6 इंचेस का एक डिस्प्रे मिलता है और यहाँ पे Dual Punchhole मिलता है और Redmi Note 9 Pro Max में Single Punchhole और यहाँ पे 120 Hz रिफ्रेस रेट दिया गया है Poco X2 में और यह Automatic 60 Hz में भी यहाँ पे Transfer होता है, यानि Switch होता है पर Redmi Note 9 Pro Max में आपको 60 Hz रिफ्रेस रेट डिस्प्रे देखने को मिलता है अब यह आपके उपर निर्वर करता है आप 120 Hz रिफ्रेस रेट ज़्यादा पसंद करते हो या 60 Hz यानि आपके देनें दिन जिवन पे कौन सा usable कौन सा ज़्यादा है नेक्स्ट जो है, यहाँ पे कैमरा 64 MP का कैमरा पीछे में आपको मिलता है दोनों ही फोन में पर यहाँ पे सेंसर का यहाँ पे खेल है पोको एक्स्ट में आपको लेटेस फ्रैक्सिक, सॉनी आयमेक्स, 686 सेंसर मिलता है वही, Redmi Note 9 Pro Max में आपको Samsung GW1 सेंसर मिलता है यह तो आप भी जानते हो, Samsung से जो सॉनी का सेंसर है, वो जादा अच्छा है क्योंकि इसका परफॉर्फॉर्मेंस अच्छा होता है ओवर साथ पिक्चर मिलता है, और आपको लो लाइट कैमरा भी अच्छा मिलता है तो Poco X2 और जो Redmi Note 9 Pro Max दोनोंका कैमरा अच्छा है पर Poco X2 थोरा सा आगे है विगोज आफ इट्स सेंसर और जब यह मेरे पास आजाएगा, दोनोंका कैमरा कमपरेजन भी मैं कर दूंगा चलिए, नेक्स जो यहाँ पर है आप इसका प्रोसेसर देखे, Poco X2 में आपको 730G मिलता है Qualcomm Snapdragon का और Redmi Note 9 Pro Max में 720G मिलता है Qualcomm Snapdragon का दोनों ही फोन में जो GPU मिलता है वो सेम है और आपको वैसे जमीन आस्मान का डिफरेंसस तो नहीं मिलेगा पर हाँ, 730G भी आगे है क्योंकि इसका परफोर्मेंस थोरा सा एक्स्टा मिलता है 720G के मुकाबले में पर Naviq यह सपोर्ट करता है 720G पर 730G यह सपोर्ट नहीं करता है और परफोर्मेंस में आपको यहाँ पे अच्छा लगेगा थोरा सा Poco X2 अब आपकी उपरनिभर करता है आप कौन सा प्रोसेसर के साथ जाना चाते हो अभी जो लास्ट है Liquid Cooling Technology Redmi Note 8 Pro में था पर Max में नहीं है और Poco X2 में आपको Liquid Cooling Technology देखने को मिलता है यानि अगर आपका फोन ज़्यादा हीट होता है तो वो यहाँ पे इंस्टैंट तो नहीं कुछ देन में यहाँ पे कूल भी होता है पर Poco X2 का Heating Issue है इसमें बहुत ज़्यादा हीट होता है अगर आप PUBG खेलते हो या तो आप सूट कर रहे हो वडियार कैमरा से वीडियो तो यह बहुत हीट होता है और वो कूल भी होता है पर Redmi Note 9 Pro Max में आपको Liquid Cooling Technology नहीं मिलता है तो आपको कौन सा लेना चाहिए देखिए अगर मैं अपना हिदायत आपको दूँ तो आप Poco X2 ले सकते हो क्योंकि इसका Design, इसका Build Quality इसका Dual Punch Hold Display इसका 120Hz Refresh Rate इसका 730G Processor और इसमें जो latest Sony IMX686 sensor मिलता है वो काफी बरिया लगेगा आपको अब आपके उपनिवर करता है आप के लिए कौन सा सही होगा